क्या बॉलीवुड एक्ट्रेस करिश्मा कपूर दूसरी शादी करने जा रही है? क्या करिश्मा कपूर फिर से अपना घर बसाएंगी? क्या करिश्मा कपूर 50 की दहलीज पर फिर से दुल्हन बनेंगी? जी हां, ये खबरें इन दिनों बहुत चल रही हैं। आपको बता दें, पाकिस्तान बेस्ड जर्नलिस्ट ने यह दावा किया है कि करिश्मा कपूर का अफेयर मुंबई के एक नामी बिजनेसमैन के साथ चल रहा है और बहुत जल्द करिश्मा कपूर उसके साथ शादी कर सकती है। बॉलीवुड इंडस्ट्री की खूबसूरत एक्ट्रेस करिश्मा कपूर ने 90 के दशक में कई हिट फिल्में दी हैं, जिसके बाद उन्होंने साल 2003 में बिजनेसमैन संजय कपूर के साथ शादी की थी, लेकिन 2016 में तलाक के बाद से वो अकेली है। लेकिन अब खबर है कि वे जल्द शादी के बंधन में बंधने वाली है। करिश्मा कपूर के दो बच्चे हैं, जिनमें बेटी समायरा कपूर और बेटा कियान राज कपूर है। दोनों बच्चे अपनी मां के साथ ही रहते हैं। हालांकि एक्ट्रेस की ओर से इस पर अभी तक कोई रिएक्शन नहीं आया है। करिश्मा कपूर के पहले पति संजय तो अपनी लाइफ में आगे बढ़ गए, लेकिन करिश्मा ने अपने बच्चों की परवरिश को प्राथमिकता देते हुए सिंगल रहने का फैसला किया था। अब खबरें आ रही हैं कि वो जल्द शादी करने वाली हैं। एक पाकिस्तानी जर्नलिस्ट ने यह दावा किया है कि करिश्मा कपूर का अफेयर मुंबई के एक नामी बिजनेसमैन के साथ चल रहा है और बहुत जल्द करिश्मा कपूर उसके साथ शादी कर सकती हैं। आपको बता दें कि करिश्मा कपूर कुछ साल पहले संदीप तोशनीवाल नाम के एक बिजनेसमैन को डेट कर रही थीं, लेकिन ये रिश्ता बहुत ज्यादा नहीं चला और दोनों की राहें अलग हो गईं। हालांकि उनके दूसरी शादी के कयासों की बातों पर उनके फैंस को करिश्मा के रिएक्शन का इंतजार, जिसके बाद स्थिति स्पष्ट होगी कि सच में वे शादी कर रही हैं या ये महज अफवाह है। तो अब कहा जा रहा है कि करिश्मा शादी कर सकती है। अब तक अपने इस अफेयर को लेकर करिश्मा ने कोई बात नहीं की है, लेकिन उन्होंने अपने फ्रांस हॉलीडे की जो उन्होंने तस्वीरें शेयर की है, उसे देखकर यही लगा कि उनके साथ कोई और भी है। और एक तस्वीर उन्होंने शेयर भी की थी जहां वो बैठी थी और उनके साथ वाले शख्स की तस्वीर धुंधली थी। तभी से कयास लगाने लगा था कि शायद करिश्मा कपूर फिर से शादी करे। कई बार देखा गया है कि जब भी वो कोई बॉलीवुड पार्टी में जाती है तो उन्हें kareena kapoor और सैफ अली खान के साथ देखा जाता था। कई बार ये भी आरोप लगा था कि सैफ और करीना उन्हें भाव नहीं देते हैं और इग्नोर भी करते हैं, और करिश्मा के जो फैंस हैं उन्हें ये बात बहुत बुरी लगी। सोशल मीडिया पर इसी बातों देखते हुए वो कहते हैं कि करिश्मा को भी अब शादी कर लेनी चाहिए।
आपको बता दें कि जब आलिया भट्ट और रणबीर कपूर की शादी में कलीरेन की रस्म के दौरान जब कलीरा करिश्मा कपूर के ऊपर गिरा था, तब उन्होंने इस बात को शेयर भी किया था। कहा जाता है कि जब नई दुल्हन का कलीरा किसी दूसरी सिंगल लड़की पर गिर जाए तो उसकी भी शादी जल्द ही हो जाती है। मीडिया ने करिश्मा से यह बात पूछा था कि क्या आप दूसरी शादी के लिए तैयार हैं? तब करिश्मा कपूर ने कहा था कि फिलहाल मेरी लाइफ में कोई ऐसा दूसरा इंसान है नहीं और मैंने दूसरी शादी के सभी रास्ते बंद कर दिए हैं। अगर कोई ऐसा शख्स आएगा जो मेरा और मेरे दोनों बच्चे का ख्याल रखेगा तो मैं दूसरी शादी के लिए तैयार हूं और मैं ऐसा कर सकती हूं। तो अब ये देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा कि क्या कपूर खानदान की लोलो क्या दूसरी बार अपना घर बसती है।